नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Khalistan समर्थन भगौड़े Amritpal Singh को लेकर अब Bihar में भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। जी हां, हम आपको बता दें कि खालिस्तान समर्थन जो अमृतपाल है उसको लेकर केंद्र मंत्री की तरफ से आदेश आया है कि Bihar और नेपाल के बॉर्डर पर चौकसी लगा दी जाए। ऐसा मानना है कि खालिस्तान समर्थक जो अमृतपाल है वो नेपाल के बॉर्डर में छिपा हुआ है। खालिस्तान समर्थक भगौड़ा अमृतपाल से नेपाल में छिपा होने की उसकी आशंका जताई जा रही है। वो Bihar के रास्ते भी फरार हो सकता है। इसे लेकर इंडो नेपाल बॉर्डर पर Bihar में चौकसी बढ़ा दी गई है। केंद्रीय गृह मंत्रालय के निर्देश पर Bihar के बॉर्डर एरिया में लगातार निगरानी तेज है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार Bihar पुलिस मुख्यालय ने निर्देश देकर एसएसबी के छह एसएसबी छप्पन बटालियन और स्थानीय पुलिस को सतर्क किया है। अररिया के बॉर्डर एरिया में हर संदिग्ध चेहरे पर नजर रखी जा रही है। नेपाल की सीमा पर तैनात जवानों के बीच अमृतपाल की तस्वीर भी बांटी गई है ताकि उसे पहचानने में कोई दिक्कत नहीं हो। सभी बॉर्डर एरिया को अलर्ट कर दिया गया है और बीपीओ को भी अलर्ट रखा गया है। Bihar पुलिस भी बॉर्डर एरिया के इलाकों में लगातार निगरानी तेज की हुई है। बॉर्डर के थानों को भी अलर्ट कर दिया गया है। काठमांडू पोस्ट का दावा है कि भारत सरकार ने नेपाल से अनुरोध किया है कि Amritpal Singh को किसी तीसरे देश से भगाने की अनुमति नहीं दी जाए। अनुरोध किया गया है कि अगर अमृतपाल नेपाल से भागने का प्रयास किया तो उसे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। आपको बता दें कि भारत नेपाल जोगबानी बॉर्डर बेहद संवेदनशील माना जाता है। पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या की षड्यंत्र रचने के आरोपित डीआईजी सिमरजीत सिंह मान की गिरफ्तारी यहीं से हुई थी। गृह मंत्रालय ने अब अमृतपाल को लेकर अलर्ट किया है। इसके बाद अब एजेंसियां यहां की जो है वो सक्रिय हो गई है। सीमा पर Bihar पुलिस के अलावा कई जांच एजेंसियों के पहरे की बात भी सामने आई है। तो आपको हम बता दें कि जो अमृतपाल को लेकर अब Bihar नेपाल के बॉर्डर को भी अलर्ट कर दिया गया है। वहाँ पे जितनी भी व्यवस्थाएं हैं वो काफ़ी ज़्यादा दुरुस्त कर दी गई है ताकि किसी भी हाल में जो खबर आ रही है कि अमृतपाल जो है वो नेपाल में छिपा हुआ है वो वहाँ से भाग ना पाए। इसको लेकर केंद्र गृह मंत्रालय की तरफ से ये साफ निर्देश दिया गया है, जहां Bihar और नेपाल के बॉर्डर में Bihar पुलिस के साथ साथ कई बड़ी जो एजेंसियां हैं वो भी वहां पर चौकसी कर रही हैं। और भी न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहें News4Nation.